हेलो दोस्तों, मैं हूं श्रेयांश बाठिया और आप देख रहे हो Banthiya's Training and Consultancy. और आज हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से मैं अपनी स्क्रीन रिकॉर्ड करता हूं। बहुत से लोगों ने मुझे ये पूछा है कि मैं एग्जैक्टली मेरी Screen Recording किस तरीके से करता हूं। तो आज दोस्तों हम पीपीटी का एग्जाम्पल लेते हुए मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से मैं मेरी स्क्रीन रिकॉर्ड करता हूं कंप्यूटर की। तो चलिए फिर बिना कोई समय गवाए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कई बार कमेंट्स में भी रिप्लाई करके बताया है और एक स्पेशल प्लेलिस्ट भी मैंने बनाई है OBS की। तो OBS tutorials की मैंने एक स्पेशल प्लेलिस्ट बनाई है। इसका मतलब ही मैं OBS studio ही यूज़ करता हूँ मेरी स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए। अब OBS studio दोस्तों आपको लिनक्स के लिए मिलता है, मैकबुक के लिए मिलता है और विंडोज़ के लिए भी मिलता है। आप यहाँ से बड़े ही आराम से इसे डाउनलोड कर सकते हो और ये एब्सोल्युटली फ्री है दोस्तों, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, फ्री है। तो यहाँ से वीडियो रिकॉर्डिंग भी आप कर सकते हो, लाइव स्ट्रीमिंग भी आप कर सकते हो। तो मैंने इसे ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है डाउनलोड करके, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक ब्लैंक OBS मेरा ओपन कर लिया है। अब ब्लैंक OBS में यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट सीन वन नीचे देखिए लेफ्ट हैंड साइड में क्रिएटेड है। अब सोर्सेस में क्या करना है, तो मैं प्लस करता हूँ जनरली और उसके बाद डिस्प्ले कैप्चर इसे ऑन कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। जनरली मैं डिस्प्ले कैप्चर से ही काम करता हूँ, मैं विंडो कैप्चर यूज़ नहीं करता। ट्रांसफॉर्म कर लेना है, फिट टू स्क्रीन इसे कर लेना है। तो देखिए इस तरीके का प्रीव्यू मेरा स्टार्ट हो चुका है। अब मैं जनरली सिर्फ डिस्प्ले कैप्चर से ही काम करता हूँ, दूसरा कोई भी चीज़ यहाँ पर मैं यूज़ नहीं करता। बहुत ज़्यादा हो गया तो मैं कभी-कभी वेबकैम यूज़ कर लेता हूँ या फिर यहाँ पर एक इमेज लगा देता हूँ Banthiya's Training and Consultancy की। यहाँ पर क्या करना है, तो यहाँ पर देखिए मैंने स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो यहाँ पर क्या करता हूँ, स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक कर देता हूँ। स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर डिस्प्ले कैप्चर होना स्टार्ट हो गया है। अभी डिस्प्ले में क्या दिख रहा है आपको, तो मेरी OBS की विंडो नज़र आ रही है आपको। तो यहाँ पर ये कैप्चर होना स्टार्ट हो गया है। अब मैं मेरा पीपीटी यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये पीपीटी मेरी ओपन कर ली है मैंने। अब यहाँ पर ये मेरी थंबनेल वाली पीपीटी है, तो मैं थंबनेल्स पीपीटी में ही बनाता हूँ। तो किसी को ये सवाल होगा कि मैं मेरा थंबनेल किस तरीके से बनाता हूँ, तो जैसा कि आप देख सकते हो तो मैं मेरा थंबनेल हमेशा पीपीटी में ही बनाता हूँ। उसके बाद क्या करता हूँ मैं, यहाँ पर देखिए आपको रिकॉर्ड यही हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर स्लाइड शो पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर ये स्लाइड शो शुरू हो गया। अब यहाँ पर देखिए राइट क्लिक करने के बाद पॉइंटर ऑप्शंस में यहाँ पर पेन अगर मैं ले लेता हूँ तो बड़े ही कंफर्टेबली मैं इस तरीके से यहाँ पर ड्रॉ भी कर सकता हूँ। और ये सारी चीज़ें अब भी रिकॉर्ड हो रही है क्योंकि स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे हमने क्लिक कर रखा है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर ये पीपीटी को एंड करता हूँ।
डिस्कार्ड करता हूँ एनोटेशंस को। एनोटेशंस मतलब ही वो जो हमने लिखा था पेन से वो। तो उसके बाद अब हम वापस से चलेंगे हमारे OBS में और यहाँ पर देखिए एक मिनट बीस सेकंड की हमारी रिकॉर्डिंग हुई है। मैं इसे कर देता हूँ स्टॉप रिकॉर्डिंग। तो ये रिकॉर्डिंग स्टॉप हो गई। अब ये सेव हो गया दोस्तों और ये हमारी रिकॉर्डिंग कंप्लीट हो गई है। किस तरीके से नज़र आ रहा है ये देख लेते हैं हम लोग। तो देखिए वीडियोस में इस तरीके से ये बाय डिफ़ॉल्ट सेव होता है और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे सारे वीडियोस मैंने OBS से ही रिकॉर्ड किए हुए हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर इसे प्ले करके देखता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये डिस्प्ले कैप्चर हो रहा है। डिस्प्ले कैप्चर मतलब ही मेरा सिर्फ जो डिस्प्ले है वो रिकॉर्ड हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर पीपीटी नज़र आ रही है आपको। पीपीटी का स्लाइड शो ऑन करने के बाद डिस्प्ले कैप्चर हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर पॉइंटर यूज़ करने के बाद पॉइंटर भी आपको नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर रिकॉर्डिंग कर सकते हो आपके स्क्रीन की OBS को यूज़ करते हुए। तो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप डिटेल में मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से मैं OBS use करता हूँ मेरी स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए। और आशा करता हूँ कि आपको आज का ट्यूटोरियल बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहने वाला है। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा ज़रूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो that इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक हमेशा पहुंच जाया करें। Thank you.